बहुत सारे पार्टनरों के साथ सेक्स संबंध बनाना, ऐसे जातक बदचलन होते हैं और आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि ऐसे कौन से लक्षण हैं हथेली में जिससे हम जिसे हम देखकर ये जान पाएँ कि जातक या जातिका का कैरेक्टर, उसका चरित्र गिरा हुआ है। तो मित्रों, आज हम इस वीडियो में यही बात करेंगे। श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। सबसे पहले जो खतरनाक अगर हथेली में कोई साइन है जो दिखाता है कि बहुत सारे पार्टनरों के साथ सेक्स संबंध होगा, निम्न जाति की स्त्री के साथ वैश्यागमन करने वाले लोग, कुछ लोग अपने घर परिवारों में भी बदनाम हो जाते हैं, अपने ऑफिस में काम करने वाली महिलाओं के साथ उनके संबंध हो जाते हैं। तो ऐसे जातक या जातिकाएँ कौन हैं जिनकी हथेली में हम ये साइन देख पाते हैं? पुरुष अपना दायां हाथ देखिए और महिलाएँ अपना बायां हाथ देखिए। शुक्र का वलय बनना, मित्रों शुक्र का वलय यहाँ बनता है। देखिए, यह है हमारी अनामिका तीसरी उंगली और यह है हमारी कनिष्ठा। एक यहाँ से शुरुआत होता है और ये हमारी मध्यमा और ये हमारी तर्जनी, इसके बीच में इस तरीके के रिंग फॉर्मेशन होते हैं, तो जिसको हम कहते हैं शुक्र का वलय। शुक्र का वलय वैसे तो हमको कुछ ना कुछ कला निधान बनाता ही है, बहुत अच्छी कलाएँ दे देता है, लेकिन अब जब यही शुक्र का वलय जब खंडित हो जाए, इस प्रकार का बन जाए, तो खंडित अवस्था में आ जाए या वो डबल बन जाए, कभी-कभी हम डबल भी देखते हैं, तो डबल में भी जो है रेखाओं में खंड खंड नज़र आते हैं। अगर शुक्र का वलय टूट गया मित्रों, शुक्र का वलय बना हुआ है जो हमको एक कला निधान गुण देके जाता ही जाता है, और अगर ये टूट गया शुक्र का वलय तो व्यक्ति वैश्यागमन करने लगता है, निम्न जाति की स्त्रियाँ जो होती हैं उनसे संबंध बनाने लगता है और हर जगह उसको केवल सेक्स नज़र आता है। कहीं भी वो जाता है उसका चरित्र जो होता है वो गिरा हुआ होता है और उसका ध्येय बस केवल शारीरिक संबंध बनाना ही होता है। मित्रों, ऐसे वलय मैंने कई हाथों में देखे हैं जो खंडित थे और वो जातक के चरित्र पतन को बता रहे थे। उसी प्रकार यदि अगर हमारे शुक्र का पर्वत ज़्यादा उभार लिए हुए हो, लालिमा लिए हुए हो, या कोई इसके ऊपर नकारात्मक चिन्ह बन जाए, तिल का निशान बन जाए, कुछ जाल बन जाए, तब ये वाला इफ़ेक्ट वो ज़्यादा बढ़ा देता है। तो शुक्र के वलय की जो नकारात्मक ऊर्जा है, उसको शुक्र पर्वत पे बनाने वाले ये नकारात्मक चिन्ह और ज़्यादा उसे गति दे देते हैं और ज़्यादा गहनता दे देते हैं। इस प्रकार मित्रों, उसका चरित्र पतन हो जाता है जातक या जातिका जो भी होगी, और व्यक्ति सम्मान की नज़रों से गिर जाता है, उसे कोई भी विश्वास उस, उसके ऊपर कोई भी विश्वास नहीं करता है। मित्रों, अगर यही शुक्र के टूटे हुए वलय में, शुक्र का वलय जो बना हुआ है, अगर इसी वलय में, टूटे हुए वलय में यदि और नकारात्मक चिन्ह बन जाते हैं, जैसे क्रॉस का निशान बन गया, थोड़ा मैं और जैसे क्रॉस का क्रॉस का निशान बन गया, या कोई द्वीप पड़ गया जिसको हम यव कहते हैं, या लाइन के ऊपर कहीं डॉट पड़ गया, कोई तिल आ गया, या किसी लाइन पे जाला सा बन गया, तब मित्रों ऐसे संबंध में व्यक्ति अपनी जान तक गंवा देता है। आप लोग, हम लोग सब न्यूज़पेपर में पढ़ते ही रहते हैं कि अवैध संबंध में जान चली गई। तो ऐसे नकारात्मक चिन्ह अगर शुक्र वलय पे बन जाएं, व्यक्ति की मौत भी हो सकती है, उसे कोई मार भी सकता है। जो टूटा हुआ शुक्र का वलय होता है मित्रों, अगर वो टूट जाता है तो सबसे पहली बात क्या है कि यहाँ पे शनि भगवान बैठते हैं, ये शनि भगवान की उंगली है, नीचे उनका कार्यालय है, और यहाँ पे जो तीसरी हमारी उंगली होती है अनामिका सूर्य की उंगली, उसके नीचे बैठते हैं सूर्य भगवान। तो खंडित होने से अगर शुक्र का वलय खंडित हो गया तो हमको शनि और सूर्य दोनों के भावों में नकारात्मकता मिलती ही मिलती है। तो सूर्य पे क्या नकारात्मकता मिलेगी? सूर्य पर्वत पर अगर कोई खराबी आ जाती है, जैसे यहाँ का नीचे का वलय टूट गया, तो सूर्य पर्वत के नीचे अगर खंडित हो गया तो सूर्य पर्वत भी प्रभावित हुआ। इससे क्या होगा? इससे हमारा जो अपमान है वो होके रहेगा, हमारी इज्जत जाती रहेगी, मान सम्मान को बहुत बुरी क्षति पहुंचेगी। और शनि पर्वत पर अगर इस तरह का नीचे की तरफ अगर खंड बन रहा है तो शनि पर्वत भी नकारात्मक रूप से प्रभावित होगा, हमारी धन दौलत इस काम में चली जाएगी। और अगर ये अगर शुक्र पर्वत पे कुछ नकारात्मक चिन्ह बने हुए हैं तो ऐसा व्यक्ति कोर्ट कचहरी के भी चक्कर लगाता है। या मैंने तीन चीज़ें बताई थी, या क्रॉस बन जाए, तिल बन जाए, या जालनुमा संरचना बन जाए। उसी प्रकार यदि उस व्यक्ति के शुक्र पर्वत के ये वाले हिस्से में कुछ डिप्रेशन आ जाए, जाल बन जाए, यव बन जाए या काला तिल बन जाए तो व्यक्ति को अवैध संबंध रखने के कारण उसे कुछ इन्फेक्शन का भी सामना करना पड़ता है और उसमें यह भी हो सकता है कि उस व्यक्ति की जान चली जाए, क्योंकि शुक्र पर्वत पर इस तरफ़ जो भी जो भी नकारात्मक साइन बनता है, वह हमारे दाम्पत्य जीवन को भी पूरी तरह नष्ट कर देता है। जातिकाएँ अपना बायां हाथ देखिए और पुरुष अपना दायां हाथ देखिए। तो मित्रों, ये शुक्र पर्वत पे नकारात्मक और ये यहाँ पे शुक्र का वलय बन जाना, ये आज हमने जाना। और ये भी जाना कि वलय अगर खंडित होता है तो किस प्रकार ऐसे जातक या जातिकाएँ अपना चरित्र पतन कर लेते हैं। मित्रों, किसी की भी हथेली में आप इस साइन को देखें तो हमको वहाँ पे सावधान हो जाना है। यही वीडियो बनाने का पर्पस है। दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, मित्रों सब्सक्राइब भी करिए। जितने भी दर्शक नए जुड़ रहे हैं, आगे भी आपको नोटिफिकेशन इसी तरह मिलते रहेंगे। श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम।